हेई गाईज वेलकम बाग तो माई चानल सो हम निकल चुके हैं लखनों से और अब हम जा रहे हैं जिम कॉरविट यह सब भी हम हाइवे पे हैं and it took around 9 hours to reach जिम कॉरविट सो कैसा रहा हम experience और हमने क्या-क्या देखा कैसी रही हमारी जंगल सफारी सब जाने के लिए keep on watching so सबसे पहले हम जा रहे हैं काशिपूर उत्राखंड में क्योंकि हमें अपने एक फ्रेंड की वेडिंग अटेंड करनी है और उसके बाद हम लोग जाएंगे अपना जंगल सफारी करने जिम कॉर्विट में so let's see कैसे रहा हमारा यह experience hello people we have reached our hotel in kashipur utrakhand we have just checked in our room so i'll give you a quick tour as we enter this is the gallery here you can keep your luggage wardrobe washroom and beds table tv coffee table and window अभी पता नी इसके आगे क्या नजारा है so a very decent and comfy room for us to stay and let's see what we have for tomorrow so our morning में 6 20 तक पहुच गए थे और 6 30 थी हमारी सफारी और हम लोग जिरना सफारी जोन में गए थे so there are total six safari zones और उसमें से आप कोई भी बुक कर आ सकते हैं as per the availability यहाँ पे हम लोग चार लोग थे चार लोग की सफारी हमने बुक की थी two couples I mean and यह जो सफारी आप लोग को 3500 की पड़ी थी so if you are booking so 3500 में आपको 4 लोग की सीटिंग का सफारी अराम से मिल जाएगा है वहाँ जाओ है में वहाँ में यहाँ है है अबंड़ है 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 जाद करेंगों परेंगा सपीन है कि अधिर के शेल के शिवार्ट ऑफ़ में माइट्ट। इस दब आपको हम उफ़ाज़ द्पाम पानी यहां पार पाद करेंगों आर पूर्ट। पाद कि अिकि अल्योग पानी इसमेह कि अधिता है साथ बागी डाइ मेरे सुखी रहे today this morning was very breezy very cold if you're coming for such an experience तो यू मेक शुर कि आप आप अच्छ से अपने आपको कवर कर के आए आच्छ से स्वेटर, जयकेट, शुज जुज मास्तो पहन नहीं है अच्छ एच्छ चाफ और ग्लवस भी पाइन आप लवस्ट लीप यह थे खव्ट लोग निया थे है तो एच्छ से वहर बहुत कोल द यह एक रिवर क्रॉस करती है बीच में तो हमने वहां पे थोड़ा सा रुके थे तो लिसन तो सम्कॉल्स की कुछ हमें पता चले कौन सा अनिमल का पे है कुछ हम स्पॉर्ट कर सके यह भी ड्राइ है बट जब रेंज होती है तो बहुत अच्छे से भर जाती है So yes, the experience was really, really great. One must come for such an experience. So having saw Tarun Dhiraren. So I'll make you meet Ria. So Tarun Dhir and Ria just got married few days back. So it was a special trip for them too. And yes, we were having a good time. So after this, we spotted an animal. So guess what? हमें एक elephant दिखा so elephant ऐसे बहुत देखे हैं बट एक जंगल में elephant देखने का experience भी काफी अलग था and that तू उसके इतने बड़े-बड़े दाथ थे so I have never seen something like that and yes काफी huge था हमारे लिए बहुत अलग experience था वो हमारे तरफ चल के आ रहा था बाद में वो देखे हमें वापस चला गया and उसने अंदर जंगल में जाके दो पेड भी गिराया से वाज आई थी बहुत तेज से so मेरे ले तो बहुत ही अलग experience था चलो वी वर हैपी की कुछ तो दिखा because easy नहीं होता है कि आपको बहुत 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 अनिमल्स दिख जाए दियर्स भी दिखे थे मैं आगे आपको उसका पिक्चर भी दिखाऊंगी इस पॉट्टेद दिखे थे and yes you can see he's going back now and इसके बाद यंदर चले जाता है फोरेस्ट में and we could hear कि वह बहुत सारे ऐसे trees को गिरा रहा था maybe he was angry or something इसके बाद हमें खुब सारे स्पॉटेड डियर्स दिखे थे और मंकीज दिखे थे हम्यारे जो गाइड थे साथ में उन्होंने हमें बताया था कि डियर्स और मंकीज काफी अच्छे फ्रेंड्स रहते हैं जंगल में बैसिकली इस टियर्स को हिंट कर देता है जब उसे पदा चलता है कि कोई मुवमेंट हो रहा है टाइगर का तो सो हमारा वन साइड ऑफ दे सफारी वाज ओवर्स और वीच में एक पॉइंट होता है जहां पर यहां पर रुके थे यहां पर कोड़ी बंगवाई है अलुकी गोबिकी और वी हाद सम कॉफी लेज जो हम घर से लेके आये थे यहां गेट यह रोज स्नाक्स आप ला सकते हैं कॉफी बंबड़ी है यहां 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 बाद हम अपने स्टार्टिंग पॉइंट पर वापिस चले गए थे दूसरे रूट से हमे भी तूसरे बंब खातर हैा, अच्छा हमें कुछ बिल जाए देखने को, बढ़ा हमें कोई टाइगर अगे लिखने को ने मेला, sadly बड़ी बैट वजाओ अ क्यू खेंड़ी है और आमे कोे टाइगर अ उगयर है रीट प्रेप UV What just to do? है? baik crep बसी घब चलोग साज़ जारी साज़ जड़री बढ़री बड़री इसे के सकते हैं झालो को लिए हम उलो है, बारी टारी बड़री बडादान लिहां